हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल knowledge11 में। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं हमेशा की तरह daily current affairs के बारे में। जी हाँ दोस्तों, आज का हमारा वीडियो daily current affairs पर आधारित है। तो दोस्तों अभी तक हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। तो चलिए दोस्तों चलते हैं हम अपने क्वेश्चन की तरफ। तो दोस्तों सबसे पहला हमारा सरकार तो दोस्तों सबसे पहला हमारा सवाल है, सरकारी कर्मचारियों के लिए लाभ के संदर्भ में यूपीएस का क्या अर्थ है? सरकारी कर्मचारियों के लिए लाभ के संदर्भ में यूपीएस का क्या अर्थ है? जो नया पेंशन लागू किया गया है दोस्तों यूपीएस, इसका क्या अर्थ है? आपके पास चार ऑप्शन है। पहला एकत्रित भुगतान प्रणाली, दूसरा एकत्रित पेंशन योजना, तीसरा यूनिवर्सल पेंशन सेवा, तीसरा संघ भुगतान योजना। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा एकत्रित पेंशन योजना। क्या हो जाएगा दोस्तों? एकत्रित पेंशन योजना। यूपीएस का अर्थ क्या हो जाएगा दोस्तों? एकत्रित पेंशन योजना। अगला, कर्मचारी की मृत्यु के बाद उसकी पेंशन की सुनिश्चित पारिवारिक पेंशन प्रतिशत क्या है? तो दोस्तों आपके पास चार ऑप्शन है। पहला पचास परसेंट, दूसरा पचपन परसेंट, तीसरा साठ परसेंट, चौथा पैंसठ परसेंट। तो दोस्तों ये है साठ परसेंट। कितना है दोस्तों? साठ परसेंट। पारिवारिक पेंशन कितना है दोस्तों? साठ परसेंट। अगला, किस देश ने अंडर सेवेंटीन विश्व कुश्ती चैंपियन 2024 में महिलाओं कुश्ती में पहला खिताब जीता है? किस देश ने अंडर सेवेंटीन विश्व कुश्ती चैंपियन 2024 में महिलाओं कुश्ती में पहला पहला टीम खिताब जीता है? आपके पास चार ऑप्शन है। पहला जापान, दूसरा कजाकिस्तान, तीसरा भारत, चौथा यूएसए। तो दोस्तों ये कुश्ती ये कुश्ती का खिताब भारत ने जीता है। किसने जीता है दोस्तों? भारत ने। अंडर सेवेंटीन कुश्ती का खिताब किसने जीता है दोस्तों? भारत। अगला, अगस्त 2024 में नीरज चोपड़ा ने पुरुषों की भाला फेंक स्पर्धा में दूसरा स्थान पर रहते हुए अपने सीजन का सर्वश्रेष्ठ 89.49 मीटर थ्रो कहाँ हासिल किया? आपके पास चार ऑप्शन है। पहला ब्रुसेल्स डायमंड लीग, दूसरा पेरिस ओलंपिक, तीसरा लॉर्जेन डायमंड लीग, चौथा टोक्यो डायमंड लीग। तो दोस्तों ये किए हैं लॉरेज डायमंड लीग। कहाँ किया है दोस्तों? Lausanne diamond league.
कहाँ है दोस्तों? लॉरेंस डायमंड लीग। अगस्त 2024 में तीन और आर्द्र भूमियों जोड़े जाने के बाद भारत में रामसर स्थलों की संख्या कितनी है? अगस्त 2024 में तीन और आर्द्र भूमियों को जोड़ने के बाद भारत में रामसर स्थलों की कुल संख्या कितनी है? तो दोस्तों ये हो गया है। तो दोस्तों आपके पास चार ऑप्शन है। पहला पचहत्तर, दूसरा अस्सी, तीसरा पचासी, चौथा नब्बे। तो दोस्तों ये हो गया है पचासी। कितना हो गया दोस्तों? पचासी। कितना था? बेरासी। अब कितना हो गया दोस्तों? पचासी। भारत में कौन सा रामसर स्थल एशिया के सबसे बड़े खारे पानी के लैगून के रूप में जाना जाता है? भारत में कौन सा रामसर स्थल एशिया के सबसे बड़े खारे पानी के लैगून के रूप में जाना जाता है? आपके पास चार ऑप्शन है। पहला केवला देवी राष्ट्रीय उद्यान, दूसरा सुंदरवन वेटलैंड, तीसरा चिल्का झील, चौथा लोकटक झील। तो दोस्तों ये है चिल्का, चिल्का झील। कौन है दोस्तों? चिल्का झील उड़ीसा। ये पक्षियों के लिए फेमस है। किसके लिए फेमस है दोस्तों? पक्षियों के लिए। अगला, अगला ग्रीष्मकालीन ओलंपिक किस वर्ष और कहाँ आयोजित किया जाएगा? अगला ग्रीष्मकालीन ओलंपिक कहाँ और किस जगह आयोजित किया जाएगा? अभी आपने देखा है दोस्तों कि ये पेरिस में हुआ था। कहाँ हुआ था दोस्तों? पेरिस। तैंतीसवां इसका संस्करण कहाँ हुआ था दोस्तों? पेरिस में। तो दोस्तों अगला कहाँ होगा? तो आपके पास चार ऑप्शन है। पहला छब दो हज़ार छब्बीस टोक्यो, दो हज़ार अट्ठाईस लॉस एंजल्स, दो हज़ार तीस पेरिस, दो हज़ार अट्ठाईस न्यूयॉर्क। तो दोस्तों ये होगा दो हज़ार अट्ठाईस लॉस एंजल्स में। कहाँ होगा दोस्तों? Los Angeles. कहाँ होगा दोस्तों? Los Angeles. अगला लॉस एंजल्स 2028 ग्रीष्मकालीन ओलंपिक का कौन सा नए खेल शामिल किया जाएंगे? लॉस एंजल्स में, लॉस एंजल्स में 2028 ग्रीष्मकालीन ओलंपिक में कौन सा नए खेल शामिल किए जाएंगे? आपके पास चार ऑप्शन है। पहला cricket, lacrosse, squash, flag football. दूसरा कबड्डी, पोलो, रग्बी, बेसबॉल। तीसरा सर्फिंग, स्केटबोर्डिंग, कराटे, तलवारबाजी। चौथा टेबल टेनिस, तीरंदाजी, घुड़सवारी, गोताखोरी। तो दोस्तों इसमें शामिल किया जाएगा क्रिकेट, लैक्रोस, स्क्वैश, फ्लैग और फुटबॉल। तो दोस्तों समझ गए कौन कौन दोस्तों, इस बार क्रिक-, इस बार क्रिकेट नहीं, लेकिन अगला बार क्रिकेट शामिल किया जाएगा दोस्तों। इससे पहले 1901 में क्रिकेट शामिल किया गया था, लेकिन क्रिकेट का फॉर्मेट उस समय ज़्यादा था दोस्तों, ज़्यादा ओवरों का था, ज़्यादा टाइम लगता था, इसलिए इसको हटा दिया गया। लेकिन अगला 2028 में ग्रीष्मकालीन ओलंपिक में इसे शामिल किया जाएगा।
अगला, विश्व हाथी दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? विश्व हाथी दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? आपके पास चार ऑप्शन है। पहला 12 जुलाई, दूसरा 12 अगस्त, तीसरा 12 सितंबर, चौथा 12 अक्टूबर। तो दोस्तों ये मनाया जाता है 12 अगस्त को। कब मनाया जाता है दोस्तों? 12 अगस्त। कब मनाया जाता है दोस्तों? 12 अगस्त। अगला, N I R F, N I R F 2024 ranking की समग्र श्रेणी में किस संस्था को प्रथम स्थान दिया गया? एन I R F 2024 ranking की समग्र श्रेणी में किस संस्था को प्रथम स्थान दिया गया? आपके पास चार ऑप्शन है। पहला आई I T Bombay, दूसरा आई I T C Bengaluru, तीसरा आई I T C Madras, चौथा आई I T C Delhi. तो दोस्तों ये हुआ है आई I T Madras को। किसको मिला है दोस्तों? आई I T Madras. समग्र श्रेणी के प्रथम कौन सा संस्था है दोस्तों? आई I T Madras. अगला, N I R F ranking 2024 में प्रबंधन श्रेणी में कौन सा संस्थान शीर्ष पर है? एन I R F 2024 में ranking, N I R N I R F ranking 2024 में, 2024 में प्रबंध श्रेणी में कौन सा संस्थान शीर्ष पे है? आपके पास चार ऑप्शन है। पहला आई I S Bangalore, दूसरा आई I S Kozhikode, तीसरा आई I S Ahmedabad, चौथा आई I S Lucknow. तो दोस्तों ये है आई I S Ahmedabad. कहाँ है दोस्तों? आई I S Ahmedabad. अगला, एन I R F 2024 की मेडिकल श्रेणी में कौन सा संस्थान प्रथम स्थान पे है? एन I R F 2024 की मेडिकल श्रेणी में कौन सा संस्थान प्रथम स्थान पे? आपके पास चार ऑप्शन है। एम्स दिल्ली, दूसरा P G I G M G Chandigarh, दूसरा सी एम सी वेलोरो, चौथा J I P M E R Puducherry. तो दोस्तों ये है एम्स दिल्ली। कौन सा है दोस्तों? एम्स दिल्ली। अगला, वित्तीय वर्ष 2024-25 के लिए भारत सरकार ने सकल प्रत्यक्ष कर संग्रह प्रतिशत की वृद्धि हुई है। वित्तीय वर्ष 2024-25 के लिए भारत सरकार के सकल प्रत्यक्ष कर संग्रह में कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई है? आपके पास चार ऑप्शन है। पहला 20 परसेंट, दूसरा 22 परसेंट, तीसरा 24 परसेंट, चौथा 26 परसेंट। तो दोस्तों ये हुआ है 24 परसेंट की वृद्धि हुआ है। कितने हुए हैं दोस्तों? 24 परसेंट। भारतीय वायुसेना ने 5 से 9 अगस्त 2024 तक उदार शक्ति 2024 अभ्यास में कहाँ भाग लिया? आपके पास चार ऑप्शन है। पहला सिंगापुर, दूसरा कुआंतन और मलेशिया, तीसरा जकार्ता और इंडोनेशिया, चौथा बैंकॉक और थाईलैंड। तो दोस्तों ये लिया था कुआंता जो कि मलेशिया में है। कुआंता कहाँ है दोस्तों? मलेशिया। कुआंता कहाँ है दोस्तों? मलेशिया।
अगला, नए कैबिनेट सचिव के रूप में किसे नियुक्त किया गया? नए कैबिनेट सचिव के रूप में किसे नियुक्त किया गया? आपके पास चार ऑप्शन है। पहला राजीव गौबा, दूसरा टी वी सोमनाथन, तीसरा अजय कुमार भल्ला, चौथा पी के मिश्रा। तो दोस्तों कैबिनेट सचिव के रूप में टी वी सोमनाथन को नियुक्त किया गया है। किसे किया गया दोस्तों? टी वी सोमनाथन। नए कैबिनेट सचिव के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? T V Somanathan. अगला, 10 अगस्त 2024 को तिमोर लेस्ते द्वारा राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू को कौन सा पुरस्कार प्रदान किया गया? 10 अगस्त 2024 को तिमोर लेस्ते द्वारा राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू को कौन सा पुरस्कार प्रदान किया गया? आपके पास चार ऑप्शन है। पहला ऑर्डर ऑफ द मेरिट, दूसरा तिमोर लेस्ते के आदेश का ग्रैंड कॉलर, तीसरा स्वतंत्रता राष्ट्रपति पदक, चौथा तिमोर लेस्ते रत्न। तो दोस्तों ये दिया गया है तिमोर लेस्ते के आदेश का ग्रैंड कलर। कौन सा दिया गया है दोस्तों? तिमोर लेस्ते का आदेश का ग्रैंड कलर, ये उस पुरस्कार का नाम है दोस्तों। तो चलिए दोस्तों इसी के साथ आज का हमारा वीडियो समाप्त हुआ। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में। उससे पहले अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अपने अगले वीडियो में।